एकादशी के दिन पाप से कैसे बचा जाए? वैसे तो इस दिन जप तप व्रत करने से कई गुना फलों की प्राप्ति होती है, सहस्त्र गांवों को दान का पुण्य प्राप्त होता है, ब्राह्मणों के भोजन का पुण्य प्राप्त होता है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान विष्णु के वैकुंठ धाम में स्थान मिलता है और स्वयं भगवान विष्णु की प्राप्ति भी इस व्रत को करने से होती है। तो ऐसे महान व्रत के दिन पर अगर आपको पाप से बचना है तो दोस्तों ध्यान से सुनिए। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ आपकी दोस्त नीता, मेरे चैनल neetavikram में आपका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे और ये बताने के लिए आप कमेंट सेक्शन में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा, कमेंट करके मुझे भी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आप आज मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और इसके बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के निशान को भी प्रेस करिए, जिससे आपको मेरे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन हमेशा मिलेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एकादशी के व्रत को हमेशा उत्पन्ना एकादशी से प्रारंभ करना चाहिए। यथा नाम तथा तिथि। उत्पन्ना एकादशी के दिन ही एकादशी माता का प्रादुर्भाव हुआ था और अगर आप अपना पहला एकादशी व्रत शुरू करना चाह रहे हैं तो आप इसे उत्पन्ना एकादशी से शुरू करिए। जैसा आपको मैंने बताया है, जितनी भी एकादशी होती हैं यथा नाम तथा तिथि। जैसे पुत्रदा एकादशी का व्रत करने से पुत्र की प्राप्ति होती है, मोक्षदा एकादशी का व्रत करने से आपके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। षटतिला एकादशी पे किए हुए दान का फल बहुत ही अधिक होता है। प्रत्येक मास के कृष्ण पक्ष व शुक्ल पक्ष दोनों में ही समान रूप से इस एकादशी के व्रत को किया जाता है। इनका फल अति उत्तम होता है। एकादशी का व्रत दसवीं तिथि से शुरू हो जाता है। एकादशी के एक दिन पहले यानी दसवीं तिथि के सूर्यास्त के बाद शाम में मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन, मसूर की दाल का सेवन नहीं करा जाना चाहिए। दशमी तिथि के रात में ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इस तरह से व्रत को शुरू करना चाहिए। एकादशी के दिन सुबह के समय आपको पेड़ तोड़ना नहीं चाहिए या फूल भी नहीं तोड़ना चाहिए। इस दिन अगर आपको दातुन करना है तो आपको नींबू के पत्ते चबाकर उनसे दातुन कर लेना चाहिए या फिर आपको बारह बार कुल्ला करके अपने मुंह को साफ कर लेना चाहिए। एकादशी के दिन सुबह के समय झाड़ू इत्यादि नहीं लगाना चाहिए। दशमी तिथि की शाम से पहले ही आपको झाड़ू लगा के अपने घर को साफ कर लेना चाहिए, क्योंकि झाड़ू पोछा करने से चींटी जैसे छोटे जीवों की हत्या का पाप लगता है, तो यह भी नहीं करना चाहिए। सुबह के समय स्नान आदि कार्यों से निवृत्त हो जाने के बाद आपको मंदिर जाना चाहिए। श्री हरि भगवान विष्णु कृष्ण भगवान का जप करना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का मन ही मन जप करते रहना चाहिए। पूजा करनी चाहिए, हवन करना चाहिए, व्रत की कथा सुननी चाहिए। जो भी व्रत हो उस दिन उसकी कथा अवश्य ही सुने।
और इस दिन आपको किसी भी ऐसे इंसान से बात नहीं करनी चाहिए जो दूसरों की बुराई कर रहा हो या जिसने बहुत ही जघन्य पाप करा हो। इस तरह के लोगों से बात करने से बचना चाहिए। एकादशी के दिन व्रत करे हुए इंसान को कभी भी क्रोध नहीं करना चाहिए। एकादशी के व्रत में आपको पान, चावल, जौ इत्यादि नहीं खाना चाहिए। पान को हमें भगवान को अर्पित करना चाहिए, जिससे कि आपके अंदर कोई भी रजोगुण का वास ना रहे और आप अपने संकल्प अनुसार एकादशी के व्रत को अच्छे मनोभाव से पूर्ण कर पाएँ। चावल और जौ में मेधा ऋषि का वास बताया गया है। चावल और जौ का सेवन करना मांस के सेवन के बराबर पाप देता है, तो इस दिन चावल और जौ इत्यादि का सेवन भी नहीं करना चाहिए। वैसे भी चावल में पानी की मात्रा बहुत अधिक होती है, जो कि आपके मन को चंचल बना देता है, जिसके कारण कि एकादशी का व्रत करने के लिए जो संयम, नियम और तप की ज़रूरत होती है वह नहीं करा जा सकता है। तो इसलिए इस दिन आपको चावल और जौ दोनों का ही सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन व्रत करने वाले को गाजर, शलगम, गोभी, पालक, कुल्फा इन सब चीज़ों को भी नहीं खाना चाहिए। इनका सेवन भी एकदम निषेध बताया गया है। एकादशी के दिन ऐसा माना जाता है जो इंसान अन्न ग्रहण करता है वो पाप कर्मों में लिप्त हो जाता है। अन्न को ग्रहण नहीं करना चाहिए और ख़ास तौर पर अगर आपने व्रत नहीं भी करा है तो आप इस दिन किसी से भी अन्न न लें। किसी दूसरे का अन्न ग्रहण करने से या किसी और दूसरे का अन्न लेने से इस दिन बहुत ही अधिक पाप लगता है और उसके पाप कर्मों का फल आपके ऊपर आ जाता है। तो आपको किसी का भी अन्न एकादशी के दिन नहीं लेना चाहिए। एकादशी की तिथि के दिन आपको रात्रि में भगवान का ध्यान करना चाहिए और भजन इत्यादि करने चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इस दिन व्रत करने वाले स्त्री पुरुष एक समय भोजन कर सकते हैं, वह व्रत का भोजन करना चाहिए, जैसे आलू, काली मिर्ची, सेंधा नमक, कूटू का आटा, इस तरह की चीज़ों का सेवन एकादशी के व्रत में किया जाना चाहिए। एकादशी के व्रत के पारण के लिए आपको द्वादशी द्वादशी तिथि में इसका पारण करना चाहिए, यानी व्रत की समाप्ति। अगले दिन सुबह जब द्वादशी तिथि हो तब सुबह का एक पहर ख़त्म हो जाने के बाद, यानी सूर्य उदय से चार घंटे के बाद आपको व्रत का पारण करना चाहिए। इसके लिए आपको ताज़ा बना हुआ भोजन ही ग्रहण करना चाहिए। अगर आप भोजन ना ग्रहण करना चाहें तो आप फल, मेवा किसी भी चीज़ को खा के इसका पारण कर सकते हैं, पर यह आपको एक निश्चित समय अंतराल में करना चाहिए, जो कि सुबह का पहला पहर ख़त्म होने के बाद का समय होता है। आपको मध्याह्न के समय या दिन के समय कभी भी इस व्रत का पारण नहीं करना चाहिए। हो सके अगर आपने सुबह के समय इस व्रत को नहीं पारण करा है तो आप इसको शाम के वक्त इसका पारण करें, पर मध्याह्न के समय आपको कभी भी एकादशी का व्रत का पारण नहीं करना चाहिए, इससे भी पाप लगता है।
और कभी भी आपको एकादशी का व्रत को त्रयोदशी के व्रत के साथ नहीं ले जाना चाहिए, आपको द्वादशी तिथि में ही इसका पारण अवश्य करना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि द्वादशी के दिन चावल खाने से आपके पाप कर्म समाप्त हो जाते हैं। तो एकादशी के दिन जो लोग चावल नहीं खाते हैं उन्हें द्वादशी के दिन चावल ज़रूर खाना चाहिए। इस तरह के पुण्य प्राप्ति वाले एकादशी के व्रत को पूरे श्रद्धा भाव से किया जाना चाहिए, जिससे कि भगवान श्री हरि विष्णु प्रसन्न होकर आपको मनोवांछित फल प्राप्त होने का आशीर्वाद देते हैं। श्री हरि विष्णु के इस व्रत का नियम जप, ध्यान, तप, साधना ज़रूर करना चाहिए। यह व्रत बहुत ही फलदायी है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगली बार फिर मैं आपसे एक नया वीडियो लेकर मिलूंगी। तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching my video.